Hello Friends, Welcome to ICSM Computer Institute ICSM Computer Institute में आपका स्वागत है आज की क्लास में हम सीखेंगे MS Excel के अंदर Data Table का यूज कैसे करते हैं सबसे पहले हम Excel उपन करेंगे Window Plus R करेंगे यहां से Excel टाइप करेंगे और Enter रहेंगे अब आप देखने हैं आपका MS Excel उपन हो चुका है अब हम यहाँ पर Data Table का यूज करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर दो वैल्यू जा लेंगे Like, One and Second Column में हमने डाला Second Rows के अंदर डाला हमने One अब हम क्या करेंगे? Head पे आएंगे और हम Equal to का साइन देंगे और यह जो First Value है आपकी A1 हम इसे A1 भी लिख सकते हैं या हम इस पर क्लिक करके इस Option को Slack कर सकते हैं इसके बाद आप Multiply का Option देंगे Multiply का Option देने के बाद आप क्या करेंगे? Multiply लगाएंगे इसके बाद आप यहाँ से Second Cell की Value लेंगे और इसके बाद आप यहाँ पर Enter Place करेंगे आप देखेंगे कि आपकी जो Value है आपने जो Multiply किया वो बनाया अब हम इसके बाद यहाँ पर टू लेंगे और इसके जर्श्ट बरावर में फ्री डालेंगे, Insert करेंगे इसी तरीके से ठीक आप यहाँ पर भी टू लिखेंगे और इसके नीचे भी Value डालेंगे अब आप इन दौनों Option को Slack करेंगे और यहाँ का यह जो Option देख रहे हैं आप इसे Fill Angle कहते हैं आप इसे Drag करके जहां तक आप Table दनाना चाहते हैं वहां तक की Value इसमें ले लेंगे इसके बाद हम इन दौनों Option को करेंगे और इसी तरीके से अब हम इनको भी ड्रैक करेंगे ब्रैक करने के बाद अब हम Completely पूरी टेबल को Slack कर लेंगे अपने जब हम अपने पूरी टेबल को कमप्लीट स्लैक कर लेते हैं तो उसके बाद हम Data Option पे जाते हैं यह Data Option पे आप जाएंगे Data Table पे जब आप फिलिक करेंगे तो यह Option फुल कर आएगा आप वो Input Cell आप इसमें First Value Insert करेंगे इसके बाद आप से पूछ रहा है है Column Input Cell तो आप यहाँ पर Second Value इसके बाद आप यहाँ से OK कर देंगे तो आप देखेंगे कि आपकी टेबल Completely बन चुकी है जैसे Like 2 की टेबल आप देख रहे है यह टूकी टेबल आपकी तेजार है इसी तरीके से आपने 10 तक जो टेबल ली है वो Completely 10 तक टेबल बन चुकी है तो Data Table का यूज हमें आची तरीके से समझना आया होगा आची क्लास में इतना ही बाकी नेक्ट लास में हम आपको सिखाएंगे Text2 कॉलम How to use Text2 कॉलम If you want to learn more tutorial widget or website www.icsminfo.com Thank you